क्या आपने कभी सोचा है कि महिलाएँ पैरों में हमेशा चांदी की ही पायल और बिछिया क्यों पहनते हैं? आखिर इसके पीछे क्या वजह है? क्यों कोई महिला कभी पैरों में सोने की पायल और बिछिया नहीं पहनती? इसके पीछे क्या वजह है? चलिए बताते हैं आपको ऐसा क्यों है।
देखिए, हमारा जो सनातन धर्म है, हमारा हिंदू धर्म है, वो वैज्ञानिक पद्धति को फॉलो करता है। हमारा जो धर्म है पूरी तरीके से वैज्ञानिक चीज़ों पे जुड़ा हुआ है। जितने भी ऋषि महात्मा संत मुनि रहे थे, उनने इसीलिए ये पद्धति लगाई कि इसके पीछे एक साइंटिफिक रीजन है, वैज्ञानिक रीजन है कि हमारे शरीर का जो नाभि के ऊपर का हिस्सा होता है, जिसको भगवान का हिस्सा बोलते हैं, जैसे भगवान का स्थान हम लोग दिल में बोलते हैं कि हमारे हृदय में होता है। और जो हृदय रहता है सूर्य का प्रतीक रहता है, सूर्य की जो रहती है तेज रहता है सूर्य का, और सोने को सूर्य का प्रतीक माना जाता है, इसलिए ऊपर नाभि से ऊपर सोने का आभूषण पहना जाता है कि जो हमारी आत्मा रहती है वो हृदय के अंदर रहती है, और सूर्य हृदय मतलब हमारी एक आत्मा हमेशा पवित्र रहती है, जागृत अवस्था में रहती है। और नाभि से नीचे के हिस्से में हमेशा चांदी पहनने की पद्धति बताई गई है कि पूरा जो हमारा मन रहता है पूरे शरीर में वास करता है। तो जो चांदी जो रहती है वो शांति का प्रतीक रहती है, चांद का प्रतीक रहती है, जो रोशनी जो हमारी मून जिसको बोलते हैं उसका प्रतीक रहती है, जो ठंडी रहती है। उसके पीछे और वैज्ञानिक कारण हैं और वैज्ञानिक तर्क हैं कि जैसे आग, अगर आप चांदी की पायल पहनते हैं पैरों में तो हमारे ब्लड का सर्कुलेशन ठीक तरीके से चलता है। आपने पिछले ज़माने में देखा होगा जो हमारी दादी नानी जो बूढ़ी बूढ़ी हुआ करती थी बुजुर्ग, वो काफ़ी मोटे मोटे चांदी के आभूषण पैरों में पहनते थे। तो आपने देखा होगा कि उस समय कोई भी दादी नानी के हमारे पैरों में दर्द नहीं होता था, कोई भी कमर से नीचे का हिस्सा जो भी है वहाँ वसा जमा नहीं होती थी। तो उसको प्यूरीफाई करती है, खून को प्यूरीफाई करती है, कभी भी सूजन नहीं आती है, हाथी पाँव की बीमारी नहीं होती है। जब आप जितनी मोटी चांदी की पायल पहनेंगे अपने पैरों में तो उससे आप स्वस्थ रहेंगे, आपके कमर से नीचे का हिस्सा सारा स्वस्थ रहेगा, वहाँ वसा जमा नहीं होगी। और ये भी तर्क बताया जाता है कि जो हमारे बिछिया जो रहते हैं वो हमारी ऊर्जा को बचाते हैं, जो हमारी ऊर्जा रहती है उसको शरीर से बाहर नहीं जाने देते हैं। हमारी आत्मा है, जैसे जब जिस दिन शरीर से आत्मा निकल जाती है उस दिन शरीर निर्जीव हो जाता है, सड़ने लगता है। तो हमारी आत्मा को रोकने का एक स्थान है जिसको पैरों को पॉइंट बोलते हैं, जो हम उंगलियों में बिछिया जो पहनते हैं उससे जो नसें रहती है वो दबी हुई रहती हैं, तो वहाँ से आत्मा हमारी बाहर नहीं निकल पाती। अगर एक बार आपकी आत्मा बाहर निकल गई तो आपका शरीर सड़ जाएगा। तो ये भी एक तर्क दिया जाता है। और वैज्ञानिक रीजन देखा जाए तो कमर से नीचे का हिस्सा जो रहता है उसमें चांदी इसीलिए पहनी जाती है कि आप स्वस्थ रहें और आप मानसिक स्वस्थ रहें। हमारी पिछली महिलाएं जो इतनी शक्तिशाली रहती थी, घर का काम भी देखती थी, बाहर का काम भी देखती थी, खेती भी करती थी, किसानी भी करती थी, सब कुछ क्यों कर पाती थी? क्योंकि वो चांदी के आभूषण हमेशा शरीर से नीचे पहनती थी, नाभि के नीचे, और सोने के आभूषण हमेशा नाभि के ऊपर पहने जाते हैं। यही हमारा वैज्ञानिक कारण है और सनातन धर्म में यही पद्धति है।
लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, local18।